आज हम बात करने वाले हैं Sucrose के बारे में, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले बात आती है कि Sucrose का मतलब क्या होता है, है ना, Sucrose का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो Sucrose जो होता है एक आपका डाइसैकेराइड्स होता है। सबसे पहली बात, Sucrose क्या होता है आपका, एक डाइसैकेराइड होता है, ठीक है। अब बात आती है कि भाई डाइसैकेराइड का मतलब क्या होता है, है ना। अब बात आती है कि Disaccharides का मतलब क्या होता है। तो डाइसैकेराइड्स से सिंपल सी बात है कि भाई वैसा सैचुरेट जिसको हम लोग हाइड्रोलिसिस करेंगे, जिसका हम लोग हाइड्रोलिसिस करेंगे तो हमको दो मोनोसैकेराइड्स प्राप्त होंगे, ठीक है। हमको क्या मिलेंगे, दो मोनोसैकेराइड्स क्या होंगे, प्राप्त होंगे, ठीक है। अच्छा, हम लोग Sucrose के बारे में बात कर रहे हैं और Sucrose भी क्या है, एक Disaccharides है। तो ऑब्वियस है कि हमको भी दो यहाँ पे, हमको दो यहाँ पे मोनोसैकेराइड्स मिलेंगे। हमको क्या मिलेंगे, दो मोनोसैकेराइड्स मिलेंगे। अब कौन कौन से दो मोनोसैकेराइड्स मिलेंगे, है ना, कौन कौन से दो मोनोसैकेराइड्स मिलेंगे, तो हमको पता है अच्छे तरीके से कोई हमको एक ग्लूकोज मिलेगा और एक हमको फ्रक्टोज मिलेगा, ठीक है। हमको क्या मिलेगा, ग्लूकोज मिलेगा और दूसरा हमको क्या मिलेगा, फ्रक्टोज मिलेगा, ठीक है। अच्छा, अब बात आती है कौन सा ग्लूकोज और कौन सा फ्रक्टोज, है ना। क्यों ऐसी बात आ रही है, क्योंकि हम लोग अच्छे तरीके से जानते हैं कि भाई ग्लूकोज जो होते हैं दो फॉर्म पे एग्जिस्ट करते हैं और जो फ्रक्टोज होता है ये भी क्या होता है, दो फॉर्म पे एग्जिस्ट करता है, ठीक है। एक आपका अल्फा फॉर्म होता है ग्लूकोज का, एक होता है ग्लूकोज का बीटा फॉर्म। फिर फ्रक्टोज जो होता है इसका भी आपका एक अल्फा फॉर्म होता है, दूसरा एक बीटा फॉर्म होता है। आ रही बात समझ में? तब हमको देखना है कि भाई ठीक है, Sucrose जो है आपका ये तो समझ आ गया कि Sucrose क्या होता है कि जब भी इसका हाइड्रोलिसिस करा जाएगा, ठीक है, Sucrose क्या एक डाइसैकेराइड्स है और Sucrose Disaccharides का हम लोग क्या करते हैं, हाइड्रोलिसिस करते हैं तो हमको दो मोनोसैकेराइड्स मिलते हैं, ठीक है। तो Sucrose भी यहाँ पे क्या एक डाइसैकेराइड्स है, तो जब भी इसका हम लोग हाइड्रोलिसिस करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, दो मोनोसैकेराइड्स मिलेगा ना। अब वो कौन कौन से दो मोनोसैकेराइड्स हैं, तो ये भी हमको पता है कि भाई ग्लूकोज और फ्रक्टोज है, लेकिन ग्लूकोज कौन सा, तो हमको यहाँ पे हमको बताना है कि भाई यहाँ जो है हमको अल्फा डी ग्लूकोज, यानी हम लोग जो हमको जो मिलेगा वो कौन सा ग्लूकोज मिलेगा, अल्फा डी ग्लूकोज मिलेगा। आ रही बात ना समझ में। और हमको मिलेगा beta D glucose, sorry beta D glucose नहीं, बीटा डी फ्रक्टोज, ये ध्यान रखना है। बीटा डी क्या चाहिए, फ्रक्टोज। आ रही बात समझ में? क्यों ऐसा हम बोल रहे हैं, क्योंकि हमको पता है अच्छे तरीके से कि भाई हम लोग जब भी Sucrose को क्या करते हैं, हम लोग हाइड्रोलिसिस करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, ग्लूकोज मिलेगा और फ्रक्टोज मिलेगा। लेकिन हम ये नहीं जानते थे कि भाई कौन सा ग्लूकोज कौन सा फ्रक्टोज, ठीक है। तो ये अभी क्लियर हो गया कि भाई जब भी हम लोग ग्लूकोज का क्या करेंगे, सॉरी ग्लूकोज का नहीं Sucrose का हम लोग जब भी हाइड्रोलिसिस करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, हमको मिलेगा अल्फा डी ग्लूकोज और हमको मिलेगा बीटा डी फ्रक्टोज, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। अच्छा, जब उसको हाइड्रोलिसिस करने पर हमको ये दोनों मिलेगा तो ऑब्वियस है कि जब हम जब हम इन दोनों को जोड़ेंगे, है ना, जब जब इन दोनों को हम लोग क्या करेंगे, जोड़ेंगे, तब हमको क्या मिलेगा, तब हमको क्या ऑब्वियस है कि हमको Sucrose मिलेगा। आ रही बात समझ में? तो हमने दो चीजें क्लियर कर ली। पहला क्या क्लियर कर लिया कि Sucrose होता क्या है, तो Sucrose एक Disaccharides होता है, ठीक है, पहला क्लियर हो गया। Sucrose बनता कैसे है, तो जब भी आपका अल्फा डी ग्लूकोज, आ रही बात समझ में, जब भी क्या अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी फ्रक्टोज, फिर से अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी फ्रक्टोज का, फ्रक्टोज को हम लोग क्या करेंगे, मिलाएंगे या ऐड करेंगे, ठीक है, ऐड करेंगे या कनेक्ट करेंगे, ठीक है, या उसको हम लोग बोले लिंक करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, Sucrose मिलेगा, ठीक है। तो हमको क्या जाके मिल जाएगा, Sucrose मिलेगा। ये तो उम्मीद आपको समझ आ गई बात। अब बताती है कि भाई कैसे कनेक्ट करेंगे, ये तो ठीक है कि भाई कनेक्ट करेंगे या लिंक करेंगे तब हमको क्या मिल जाएगा, Sucrose मिल जाएगा, ठीक है। अब बात आती है कि कैसे हम लोग क्या करेंगे, उसको कनेक्ट करेंगे। तो अल्फा डी ग्लूकोज है ना, अल्फा डी ग्लूकोज को और बीटा डी फ्रक्टोज को हम लोग जो है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के through, oxygen sorry not molecule, oxygen atom के थ्रू हम लोग उसको क्या करेंगे, दोनों को लिंक करेंगे। आ रही बात समझ में? दोनों को हम लोग क्या करेंगे, ऑक्सीजन एटम के थ्रू हम लोग क्या करेंगे, दोनों को लिंक करेंगे, ठीक है। आप इस स्ट्रक्चर पे ध्यान, आप जो है इस स्ट्रक्चर पे ध्यान दो, नीचे में क्या होगा आपका, नीचे में अगर आपको ध्यान होगा तो नीचे में क्या होता है, OH, और ये जो होता है इसके नीचे में भी क्या होता है आपका, OH। अगर आपको ध्यान होगा तो ये देखो आप OH और OH कितना हो गया आपका, ये हो गया आपके पास H2O2 हुआ कि नहीं हुआ। अगर आप दोनों को ऐड करोगे तो आपको क्या मिलेगा, H2O2। अब इसमें से क्या करो आप, H2O2 में से क्या करो आप, H2O को हटा दो। अरे बात तो समझ में, H2O का क्या कर दो, हटा दो, और ये जो ऑक्सीजन बचा है ना, ये जो आपका सिंगल ऑक्सीजन बचा, इस ऑक्सीजन के थ्रू क्या कर दो, दोनों को लिंक कर दो। आ रही बात समझ में? फिर से ये जो ऑक्सीजन बचा है ना, इस ऑक्सीजन के थ्रू क्या कर दो आप, दोनों को लिंक कर दो, यानी किसको उसको लिंक कर दो आप, अल्फा डी ग्लूकोज को और बीटा डी फ्रक्टोज को क्या कर दो, लिंक कर दो। किसके थ्रू लिंक कर दो, तो ये जो ऑक्सीजन बच रहा है इसके थ्रू क्या कर दो, लिंक कर दो। आ रही बात समझ में? अच्छा लिंक करेंगे, आ रही बात समझ में? अच्छा लिंक कब होगा, जब ये H2O जो है ना, ये जो H2O है आपका, जब इसका लॉस होगा। आ रही बात समझ में? यहाँ पे जब भी आपका फिर से जब भी क्या होगा, H2O molecule जो है, H2 molecule का लॉस होगा। आ रही बात समझ में? H2 molecule का क्या होगा, लॉस होगा, तब क्या बच जाएगा, तब आपका बचेगा ऑक्सीजन। तो उस ऑक्सीजन के थ्रू हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों को हम लोग क्या करेंगे, कनेक्ट करेंगे। आ रही बात समझ में? क्या करेंगे हम लोग, कनेक्ट करेंगे, तो तब हमको क्या मिलेगा, Sucrose मिलेगा, है ना। तब हमको क्या मिलेगा, Sucrose मिलेगा। अब बात आती है कि भाई कैसे कैसे कनेक्ट करें, कैसे कैसे हम लोग क्या करें, दोनों को कनेक्ट करें। तो हमको ये ध्यान रखना है, ठीक है, हमने क्या ध्यान रखना है कि भाई पहले का, ठीक है, अगर आप देखो ध्यान से, पहला वाला क्या आपका, जो पहला वाला है वो आपका बीटा डी ग्लूकोज, आ रही बात समझ में, और जो दूसरा वाला है वो क्या है आपका, पहला वाला तो बीटा डी ग्लूकोज है, और दूसरा क्या आपका अल्फा डी ग्लूकोज है, सॉरी पहला वाला, और दूसरा वाला क्या आपका बीटा डी क्या चाहिए, फ्रक्टोज है, ठीक है। तो अब देखो ध्यान से, इसका हमने क्या करा है, ये कार्बन वन यानी सी वन को, आ रही बात समझ में, यानी पहला वाला जो है आपका अल्फा डी ग्लूकोज जो है, है ना, अल्फा डी ग्लूकोज का सी वन, आ रही बात समझ में, और ये देखो ये क्या आपका बीटा डी फ्रक्टोज, आ रही बात समझ आपको, ये कौन सा है, बीटा डी फ्रक्टोज, और बीटा डी फ्रक्टोज का है ना, बीटा डी क्या चाहिए, फ्रक्टोज का हमने किसको लिया है, देखो ध्यान से, ये सी टू को है ना, हमने क्या करा है सी टू को, यानी इसका जो सी वन है, यानी पहला वाला यानी अल्फा डी ग्लूकोज का सी वन और बीटा डी फ्रक्टोज का क्या चीज सी टू, अगर हम लोग दोनों को ऑक्सीजन के थ्रू लिंक करेंगे, आ रही बात समझ में, किसके थ्रू लिंक करेंगे, ऑक्सीजन के थ्रू हम लोग क्या करेंगे, लिंक करेंगे, तब जाके हमको Sucrose मिलेगा, तब हमको क्या मिलेगा, Sucrose मिलेगा, ठीक है। उम्मीद आपको ये बात समझ आ गई होगी, ठीक है। फिर से हम एक बार रिपीट करते हैं सारी चीजों को, हम एक बार फिर से रिपीट करते हैं, ठीक है। देखो फिर से हम लोग कर क्या रहे हैं, हम लोग पढ़ क्या रहे हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं Sucrose. Sucrose क्या होता है, सबसे पहली बात भाई डाइसैचरेट्स होता है, ठीक है। सबसे पहली बात Sucrose क्या होता है कि डाइसैचरेट्स होता है, ठीक है। अच्छा, डाइसैचरेट्स होता है, ये बनता कैसे है, ठीक है, ये कैसे बनता है, तो जब भी अल्फा डी ग्लूकोज है ना, जब भी क्या चाहिए अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी फ्रक्टोज है ना, अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी फ्रक्टोज, ठीक है, तो हम लोग किसके थ्रू ऐड करेंगे, दोनों को हम लोग किसके थ्रू लिंक करेंगे, तो हम लोग दोनों को अगर हम लोग ऑक्सीजन एटम के थ्रू क्या करेंगे, लिंक करेंगे, ठीक है। यानी इसका कार्बन वन, यानी इसका सी वन और इसका सी टू, इसका सी वन और इसका सी टू को हम लोग किसके थ्रू लिंक करेंगे, ऑक्सीजन के थ्रू हम लोग क्या करेंगे, दोनों को लिंक करेंगे। तो लिंक करेंगे तो यहाँ पे किसका लॉस होगा, ये जो एच टू मॉलिक्यूल है, ये जो एच टू ओ है, इसका क्या होगा, लॉस होगा, ठीक है। और क्या बन जाएगा आपका, बन जाएगा Sucrose. आ रही बात समझ में, क्या बन जाएगा आपका Sucrose, ठीक है। तो हमने दो चीज क्लियर कर ली कि भाई Sucrose होता क्या है, सबसे पहली बात डाइसैचरेट्स होता है और दूसरी बात Sucrose बनता कैसे है, ठीक है। कैसे बनता है, तो जब भी हम लोग अल्फा डी ग्लूकोज को और बीटा डी फ्रक्टोज को, ठीक है, अल्फा डी ग्लूकोज का सी वन और बीटा डी फ्रक्टोज का सी टू को हम लोग क्या करेंगे, ऑक्सीजन के थ्रू लिंक करेंगे, जहां पे एच टू ओ जो है वाटर मॉलिक्यूल का लॉस होगा, तो यहाँ पे जाके आपका Sucrose बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, Sucrose बन जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब बात आती है कि ये जो खास तरह का जो लिंकेज होता है कि भाई ऑक्सीजन के थ्रू लिंक होना है ना दो मॉलिक्यूल्स का, है ना, या आप ऐसे बोलो मॉलिक्यूल्स, अच्छा इसको ऐसे बोलो आप कि दो मोनोसैचराइड्स का, है ना, दो मोनोसैचराइड्स का ऑक्सीजन के थ्रू लिंक होना, है ना, ये जो लिंकेज जो है, ये जो लिंक है, ये खास तरह का जो लिंक है, इसको हम लोग बोलते हैं Glycosidic Linkage. ये आप वर्ड पे ध्यान देना, है ना, इसको हम लोग बोलते हैं Glycosidic Linkage. आ रही बात समझ में, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कौन सा लिंकेज, Glycosidic Linkage. तो सिंपल सा है वर्ड, अगर क्लियर करना होगा, अगर आपसे कोई पूछता है कि Glycosidic Linkage का मतलब क्या होता है, तो सिंपल सी बात है, है ना, कि दो मोनोसैचराइड्स को, है ना, दो मोनोसैचराइड्स को ऑक्सीजन एटम के थ्रू ऐड करना, ठीक है, ऑक्सीजन के थ्रू क्या करना, लिंक करना, ठीक है, लिंक करना ही क्या कहलाता है, कौन सा कहलाता है, Glycosidic Linkage कहलाता है। आई बात समझ में, ठीक है। ये तो हो गई भाई Sucrose क्या होता है वो हमने समझ लिया, है ना, और Glycosidic Linkage समझ लिया, यानी ऑक्सीजन एटम के थ्रू किसी भी दो मोनोसैचराइड्स को लिंक करना ही क्या कहलाता है, Glycosidic Linkage कहलाता है, ठीक है। और यहाँ पे एक बात आपने हमेशा ध्यान रखना कि यहाँ पे H2O का यानी एक वाटर मॉलिक्यूल का क्या होगा आपका, लॉस होगा, ठीक है। ये बात हमने क्लियर कर लिया, ठीक है। अभी आप देखो ध्यान से, हमको पता है कि भाई जो आपका Sucrose है, है ना, जो Sucrose है ये क्या है आपका डाइसैचरेट्स, है ना, Sucrose क्या आपका डाइसैचरेट्स है। अब हमने देखना है कि भाई क्या Sucrose जो है, ठीक है, क्या Sucrose रिड्यूसिंग शुगर है कि आपका रिड्यूसिंग शुगर है, सॉरी रिड्यूसिंग शुगर है कि नॉन रिड्यूसिंग शुगर। अब हमको पता करना है कि जो Sucrose है आपका, है ना, ये जो Sucrose है आपका, ये किस तरह का शुगर है।
यानी क्या ये रिड्यूसिंग है कि नहीं है, है ना, ये रिड्यूसिंग शुगर है कि नॉन रिड्यूसिंग शुगर, अब हमको ये प्राप्त करना है, ये हमको पता करना है। आ रही बात समझ में? तो ये हम लोग कैसे पता करेंगे भाई रिड्यूसिंग है कि नॉन रिड्यूसिंग है, है ना। यहाँ पे शुगर नहीं होगा, यहाँ पे हमने रिड्यूसिंग छोड़ दिया है, तो यहाँ पे हमको पता करना है जो शुगर है आपका, सॉरी जो Sucrose है आपका, वो क्या है, रिड्यूसिंग शुगर है कि वो नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, अब हमको ये पता करना है, ठीक है। अब देखो कैसे पता करेंगे, तो हमको एक बेसिक कॉन्सेप्ट पता है कि भाई जिसमें फंक्शनल ग्रुप फ्री होते हैं, है ना, जिसमें क्या होता है फंक्शनल ग्रुप फ्री होते हैं उसको क्या बोलते हैं, रिड्यूसिंग शुगर बोलते हैं। और जिसमें फंक्शनल ग्रुप फ्री नहीं होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन रिड्यूसिंग शुगर बोलते हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे ध्यान से, अभी जो हमने डायग्राम ड्रॉ करा था जिसमें हमने क्या करा था, अल्फा डी ग्लूकोज को, है ना, हमने अल्फा डी ग्लूकोज को और हमने बीटा डी फ्रक्टोज को हमने लिंक करा था, है कि नहीं। अल्फा डी ग्लूकोज को और बीटा डी ग्लूकोज को हमने क्या करा था, दोनों को हमने लिंक करा था। किसके थ्रू लिंक करा था, ये जो ऑक्सीजन एटम है, है ना, ये जो ऑक्सीजन एटम है इसके थ्रू हमने क्या करा था, दोनों को लिंक करा था, है ना, दोनों को क्या करा था, लिंक करा था। तो यहाँ पे तो लिंक हो गया, तो लिंक हो गया तो इससे ये क्लियर हो जा रहा है कि भाई यहाँ जो फंक्शनल ग्रुप है वो फ्री नहीं है। आ रही बात समझ में? यानी यहाँ जो फंक्शनल ग्रुप है वो फ्री नहीं है, functional group free not free. और जब फंक्शनल ग्रुप फ्री नहीं है, functional group are not free, और जब फंक्शनल ग्रुप फ्री नहीं है यानी क्लियरली हम लोग बोल सकते हैं कि भाई ये जो है नॉन रिड्यूसिंग शुगर है। आ रही बात ना समझ? हम लोग क्या बोल सकते हैं कि भाई ये जो है आपका कौन सा शुगर है, नॉन रिड्यूसिंग शुगर है। तो अगर ये प्रश्न आता है आपके पेपर में कि भाई आपने बताना है कि भाई जो ग्लूकोज है ये रिड्यूसिंग शुगर है कि नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, तो आपको बताना है कि भाई ग्लूकोज जो है एक non, sorry not glucose, sucrose की हम लोग बात कर रहे हैं, Sucrose जो है वो क्या है, एक नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, ठीक है। नॉन रिड्यूसिंग शुगर क्यों है, क्योंकि ये जो है इसके जो आपके जो इसका जो रिड्यूसिंग ग्रुप है, है ना, जो रिड्यूसिंग ग्रुप है वो फ्री नहीं है, रिड्यूसिंग ग्रुप जो है वो फ्री नहीं है। या आप ऐसे बोल सकते हो कि क्योंकि Glycosidic Linkage के कारण, Glycosidic Linkage के कारण इसके जो फंक्शनल ग्रुप है, इसके जो फंक्शनल ग्रुप है वो फ्री नहीं है। आ रही बात ना समझ में? अच्छा, किसके फंक्शनल ग्रुप, ये आपने ध्यान रखना है कि किसके फंक्शनल ग्रुप, तो भाई यहाँ पे दो, दो ही ना है, Sucrose बन किससे रहा है, Sucrose जो है आपका अल्फा डी ग्लूकोज से बन रहा है और बीटा डी फ्रक्टोज से बन रहा है, यानी अल्फा डी ग्लूकोज का, है ना, अल्फा डी ग्लूकोज का, ठीक है, अल्फा डी ग्लूकोज का और बीटा डी ग्लूकोज का, है ना, अल्फा डी ग्लूकोज का और बीटा डी ग्लूकोज का जो फंक्शनल ग्रुप है वो फ्री नहीं है, फंक्शनल ग्रुप है वो क्या है, फ्री नहीं है, आर नॉट फ्री. आ रही बात समझ में? ठीक है, क्यों? क्योंकि दोनों जो है लिंक हो गया, दोनों क्या हो गया, ऑक्सीजन एटम के थ्रू क्या हो गया, दोनों लिंक हो गया। या आप ऐसे बोलो कि Glycosidic Linkage के कारण, है ना, Glycosidic Linkage के कारण जो Sucrose होता है ये नॉन रिड्यूसिंग शुगर कहलाता है। आई बात समझ में? तो सिंपल सा लॉजिक है। तो हमने Sucrose के तीन बातें समझ ली कि भाई एक Disaccharides होता है, ठीक है, दूसरा हमने ये समझ लिया कि भाई बनता कैसे है, Sucrose को अगर बनाना होगा तो Sucrose हम लोग बनाएँगे कैसे, वो हमने समझ लिया। थर्ड पॉइंट हमने ये समझ लिया कि भाई Sucrose जो है आपका वो रिड्यूसिंग शुगर है कि नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, हमने तीन बातें क्लियर कर ली, ठीक है। अभी हम लोग क्या करते हैं, फोर्थ पॉइंट की बात करते हैं, ठीक है। अभी देखो ध्यान से, Sucrose जो होता है आपका, है ना, जो Sucrose है आपका, ये डेक्स्ट्रोरोटेटरी होता है। ध्यान से समझिएगा, सबसे पहला पॉइंट तो हमने क्लियर कर लिया कि भाई Sucrose क्या होता है, एक डाइसैचराइड होता है, ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया हमने, ठीक है। दूसरी, दूसरा पॉइंट कि भाई ये जो होता है किस, किस चीज से मिलकर बना होता है, तो ये जो होता है अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी फ्रक्टोज, ये थोड़ा ध्यान रखना है ना, बीटा डी फ्रक्टोज से मिलके बना होता है और बीच में कौन इसमें लिंकेज का काम कौन करता है, ऑक्सीजन करता है, है ना। और यहाँ पे किसका लॉस होता है, एच टू मॉलिक्यूल का क्या होता है, लॉस होता है। ये भी हमने समझ लिया। तीसरा पॉइंट हमने समझा कि भाई ये जो है आपका एक नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, ये जो है आपका कौन सा शुगर है, ये आपका एक नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, ये भी हमने समझ लिया, ठीक है। अब चौथा पॉइंट हमने समझना है कि जो Sucrose है आपका ये किस तरह का है, ये डेक्स्ट्रोरोटेटरी है या लीवोरोटेटरी, यानी इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या है। तो आपने ध्यान में रखना है कि जो Sucrose होता है ये डेक्स्ट्रोरोटेटरी होता है, ठीक है। ये जो होता है आपका डेक्स्ट्रोरोटेटरी होता है, रोटेटरी, ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। क्या ध्यान में रखना है कि जो Sucrose का जो कॉन्फ़िगरेशन होता है ये जो होता है आपका डेक्स्ट्रोरोटेटरी होता है। लेकिन देखो ध्यान से, Sucrose का होता है, Sucrose जो है वो डेक्स्ट्रोरोटेटरी, Sucrose का जो कॉन्फ़िगरेशन होता है क्या, वो क्या होता है, डेक्स्ट्रोरोटेटरी। लेकिन हमको पता है कि भाई जब भी हम लोग Sucrose का, जब भी हम लोग क्या करते हैं, Sucrose का हाइड्रोलिसिस करते हैं, ठीक है, तो हमको क्या मिलता है, हमको दोनों मिलता है, हमको डेक्स्ट्रोरोटेटरी है ना, हमको जो है डेक्स्ट्रोरोटेटरी ग्लूकोज मिलता है। आ रही बात समझ में, डेक्स्ट्रोरोटेटरी ग्लूकोज मिलता है और लीवोरोटेटरी है ना, और हमको लीवोरोटेटरी क्या मिलता है, फ्रक्टोज मिलता है। आ रही बात समझ में, देखो ध्यान से समझिएगा, Sucrose जो है खुद क्या है, खुद जो है वो डेक्स्ट्रोरोटेटरी है, खुद क्या है, डेक्स्ट्रोरोटेटरी है। लेकिन जैसे ही हम लोग इसका क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस करेंगे, जैसे इसको हम लोग क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस करेंगे, तो ये दोनों तरह के दोनों तरह के कंपाउंड देगा, यानी ये डेक्स्ट्रोरोटेटरी कॉन्फ़िगरेशन वाला भी कंपाउंड देगा और लीवोरोटेटरी है ना, ये जो है लीवोरोटेटरी कॉन्फ़िगरेशन वाला कंपाउंड देगा, ठीक है।